हेलो स्कॉलर्स, कैसे हैं आप सब? साइंस का चैप्टर 15 लाइट, इस चैप्टर की रीडिंग कर रहे हैं हम लोग और आज के वीडियो में हम इसका जो टॉपिक है 15.3 राइट और लेफ्ट, इस टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे। अभी तक जो हमने पढ़ा था वो ये पढ़ा था कि प्लेन मिरर में जो इमेज बन रही थी that is called erect image, और उनकी स्पेशलिटी क्या थी कि वो अप राइट जो है मीन्स ऊपर नीचे की डायरेक्शन में हमेशा सीधी बन रही थी और उनमें जो डिस्टेंस थी मिरर से जो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस और इमेज की डिस्टेंस वो सेम आ रही थी। इसके अलावा उनका साइज भी हमको इमेज के फॉर्म में सेम दिख रहा था। अभी क्या राइट और लेफ्ट में कुछ डिफरेंस आता है प्लेन मिरर के केस में, तो चलिए उसको जानते हैं। When you see your image in a plane mirror, is it exactly like you? Have you ever noticed that there is one interesting difference between you and your image in a mirror? Let us find out. अभी तक जो आप मिरर में अपनी इमेज देखते हैं एग्जैक्टली आपकी तरह है, बट क्या सारी चीज़ें एग्जैक्टली सेम हैं? जिस तरीके से आपकी पोजीशन है क्या इमेज में भी सेम पोजीशन बन रही है? चलिए इसको देखते हैं। एक्टिविटी है activity 15.4। Stand in front of a plane mirror and look at your image. Raise your left hand. Which hand does your image raise? Now touch your right ear. Which ear does your hand touch in your image? क्या करना है, मिरर के आगे खड़े होइए, आप अपना लेफ्ट हैंड ऊपर कीजिए, देखिए कि इमेज को कौन सा हैंड ऊपर हो रहा है। मीन्स यहाँ पर अगर हम इस ऑब्जेक्ट की बात करें, ये क्या है, ऑब्जेक्ट है, और ये क्या है, इमेज है। ऑब्जेक्ट ने अपना लेफ्ट हैंड अगर रेज किया हुआ है तो इमेज का देखिए राइट रेज हो रहा है। ऑब्जेक्ट ने अगर राइट हैंड को नीचे रखा हुआ है तो इमेज का क्या हो रहा है, लेफ्ट साइड का नीचे है। मीन्स हमारे जो प्लेन मिरर की इमेज बनती है वो लेफ्ट राइट जो है वो इंटरचेंज हो जाते हैं। अभी अगर आप मिरर के सामने अपना नाम लिख करके और उसको मिरर के सामने देखेंगे, या देखा भी होगा ऑलरेडी आप लोगों ने, तो क्या देखते हैं आप कि जो अल्फ़ाबेट्स आपके इधर सीधे दिख रहे थे वो अल्फ़ाबेट्स मिरर में जाके कैसे हो जाते हैं, लेफ्ट राइट में इंटरचेंज हो जाते हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम ये एम्बुलेंस को देखें, आपने देखा भी होगा कि एम्बुलेंस के सामने इस तरीके से क्यों एम्बुलेंस लिखा जाता है। हम सिंपल एम्बुलेंस ऐसे क्यों नहीं लिखते, ये ए एम बी इस तरीके से क्यों नहीं लिखते हैं, इस तरीके से उल्टा क्यों लिखते हैं? क्यों? क्योंकि जब कोई सामने अगर एम्बुलेंस के आगे कोई गाड़ी चल रही है तो वो क्या करेगा, वो अपने मिरर में देखेगा कि पीछे कौन हॉर्न दे रहा है। अगर एम्बुलेंस हॉर्न दे रही है तो एम्बुलेंस के लिए क्या है कि आपको एम्बुलेंस को हमेशा पहले रास्ता देना है, उसको आगे जाने देना है। तो एम्बुलेंस जब इस तरीके से लिखा होता है और कोई पैसेंजर आगे की गाड़ी में बैठा हुआ है, वो अपने रियर व्यू में देखता है मिरर में, तब क्या देखता है कि एम्बुलेंस जो इस तरीके से लिखा हुआ है उसके मिरर में कैसा दिखाई देगा, उसके मिरर में आपको ये सीधा होकर के दिखाई देगा तो आप उसको आराम से पढ़ सकते हैं कि पीछे जो गाड़ी है that is a an ambulance. तो इसलिए एम्बुलेंस में इस तरीके से लिखा होता है। बूझो का भी यही क्वेश्चन था। Boojho saw an ambulance on the road. He was surprised to see the word ambulance in front was written in a strange manner. तो अब इसका क्वेश्चन का आंसर भी आपको भी पता चल गया, बूझो को भी पता चल गया कि किस वजह से ऐसा लिखा रहता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो मिरर है वो राइट LEFT को इंटरचेंज कर देता है। ओके, इसी वजह से ऐसा एम्बुलेंस में लिखा जाता है। अब you might have observed that in the side mirror of a scooter or a car, the image of all the objects appear smaller than the objects themselves. Have you ever wondered why is it so? आपने अगर कभी ध्यान दिया हो तो क्या होता है कि स्कूटर या कार का जो साइड मिरर होता है, जिससे हम जिस मिरर में देखते हैं कि पीछे का क्या ट्रैफिक आ रहा है, पीछे की कौन सी गाड़ियां आ रही हैं, उसको देखने के लिए जो मिरर लगाया जाता है उसको हम साइड मिरर बोलते हैं। उस साइड मिरर में जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी जो इमेज बनती है वो उनके ओरिजिनल साइज से काफ़ी छोटी बनती है। अगर आप भी खड़े होकर के उसको देखेंगे, अपना चेहरा देखेंगे या अपना हाथ आगे करके देखेंगे तो आपको वो छोटा दिखाई देगा। इवन मिरर के ऊपर तो लिख के भी आता है कि objects appearing in this image in this mirror are smaller than they are in original. जो अपीयर हो रहे हैं इसमें इमेज में वो उससे स्मॉलर हैं। तो वो ऐसा कैसे होता है और ऐसा क्यों होता है? ओके, तो इसको हम आगे के टॉपिक में समझेंगे। किस टॉपिक के थ्रू समझेंगे? 15.4 प्लेइंग विद स्फेरिकल मिरर। देखिए अभी तक हम लोग मिरर की बात कर रहे थे जिसमें हम प्लेन मिरर इसीलिए वर्ड यूज कर रहे थे। तो प्लेन मिरर के अलावा भी और मिरर्स हो सकते हैं। तो अभी हम स्फेरिकल मिरर पे आते हैं। स्फेरिकल मिरर के थ्रू हम ये जानेंगे कि स्फेरिकल मिरर क्या होते हैं, उनके क्या यूजेस हो सकते हैं। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Till then bye.